जीवन को अनेक तरह से मैंने कहा है जैसे एक शब्द है जीवन अनन्त है अनादी है अनन्त है जीवन पुर्शार्थ है परमार्थ है जीवन अश्रम है विश्राम है जीवन भगवान के सबसे बड़ी सोगात है निरंतरता के साथ प्रणायाम करते हुए इस बात को और गहराई से नवभव करें जीवन में हम जो कुछ करते हैं उसका अनन्त फल हमें मिलता है शुब के बीज हम बहते हैं तो उसका भी आनन्त फल मिलता है और अशुब का भी पाप का भी एक भी असुब विचार दुर विचार दुर भावना दुष्कर्म हम करते हैं फिर अपनिया आप उटमेटिक उयुम अधिप्ला होता रहता है जि का dziयान भी माल्टिप्ला होता है अध जियान भी सदभाव भी और दुर्भावना भी सद कर्म भी बाप भी पुन्य भी सुख भी दुख्व भी इसलिए अशुबह से बचे और ये मैंने मेरे पूर्वज रिश्यों ने अनादिकाल से इस साश्रत नित्य सत्य को अनुभव किया आज भी से जगत में जितनी भी सामाजिक, आर्थिक, राजनितिक, धर्मिक, अध्यात्मिक, क्षेत्र में महापुर्श, सभी व्यक्तियों का विस्त्री हों, पुरुषों, किसी भी मत्पंत्संप्रदाय, देश, जाती के लोग, सब ने अनुभव किया, कि जो कुछ हम जीबन में करते हैं, वो अनंत गुणा होकर के हमें मिलता है, यद्यपी इस सत्य को समझने में फेर हो सकता है, थोड़ा भोत, काल के कार्ण से देर सबेर हो सकती है, लेकिन ये परम शाश्वत नित्य सत्य है, इसलिए, मैंने बार बार इस बात को भी कहा, कि हम इच्छा होने पर भी कोई भी दोश है, दुर्गुण है, आलस्य है, प्रमाद है, दुर्विचार है, दुर्भावना है, दुश्कर्म है, कोई भी जीवन में किसी भी प्रकार का अशुब है, इच्छा होने पर भी उसमें प्रभृत्य ना हो, न जाने कौन सी जर्म की कौन सी वासना है, जो हम से बनात ऐसे करवा देती है, यद्यपी प्रकृती पर विजय पाना, यह बहुत बड़ा शौर्य और प्राक्रम है, लेकिन इस पर भी हम विजय पा लेते हैं, उसके लिए अभ्यास, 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 और फिर एक दिन पौन सत्व में जीने का भ्यास,